Okay, so hello learners, welcome back to this uh, very brand new lesson. अब इन this particular lesson हम बात करेंगे CBI की, Central Bureau of Investigation की। तो चैप्टर चैप्टर 65 है आपका, सेवन्थ एडिशन Laxmikant का हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सेवन्थ एडिशन हम यहाँ पर Laxmikant का कवर कर रहे हैं। एडिशनल लेक्चर्स के लिए सारे के सारे आपके पार्ट आ जाएंगे। एंड अभी तक अगर आपने Indian polity एंड गवर्नेंस की सीरीज देखी नहीं ना, Indian polity and constitution की, तो प्लीज़ जा करके देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। बात करते हैं इसके स्टैब्लिशमेंट की। सबसे पहले तो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से जल्द से जल्द कवर कराने की कोशिश करेंगे, है ना। एंड कवर तो वैसे करा चुका हूँ आपको टेलीग्राम पर डेली, uh, वहाँ पर किस तरीके से हमारी एक्टिविटीज़ है, एक बार जा करके देखना, पिंड मैसेज पढ़ लेना। तो देखिए CBI का ओरिजिन अगर हम देखें तो स्पेशल पुलिस इस्टेब्लिशमेंट एक इंस्टीट्यूशन था, कब बनाया गया था? 1941 में। क्यों? उस टाइम पे वर्ल्ड वॉर सेकंड चल रहा था, है ना। तो वर्ल्ड वॉर सेकंड के टाइम पे वॉर्स एंड सप्लाई डिपार्टमेंट के अंदर ये आता था। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि भाई दिल्ली स्पेशल पुलिस इस्टेब्लिशमेंट एक्ट लेकर के आया गया 1946 में, है ना। उसने क्या बनाया, ये बेसिकली स्पेशल पुलिस इस्टेब्लिशमेंट बना दिया एंड इसको होम डिपार्टमेंट को वापस से क्या कर दिया, आई मीन उसमें ट्रांसफ़र कर दिया। और ये जितने भी डिपार्टमेंट्स थे सब पे अप्लाई होता था। CBI का गठन होता है आपका 1963 में, ठीक है। अब कैसे होता है, वो होता है एक रेजोल्यूशन के थ्रू। क्या बोला मैंने? रेजोल्यूशन के थ्रू, जो कौन निकालता है, आपके होम मिनिस्ट्री, है ना। तो जब आपका जो दिल्ली पुलिस इस्टेब्लिशमेंट ये था ना, इसको मर्ज कर दिया गया CBI के साथ एंड इसको एक सीबी, CBI का डिवीजन बना दिया गया। किसको? Delhi establishment, special police establishment को। बाद में CBI से CBI को ट्रांसफर कर दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनल को। तो अभी किसमें, किसमें ही है? मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनल में ही है। इसलिए न्यूज़ में, एडिटोरियल्स में आपने कई बार सुना होगा कि भाई CBI ना आपकी स्टैट्यूटरी अथॉरिटी नहीं है, बल्कि ये Delhi special police establishment act से अपनी पावर डिराइव करती है। बिल्कुल सही बात है भाई। तो सेंट्रल गवर्नमेंट की ना मेन इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है ये, और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके करप्शन में, इंटीग्रिटी इन एडमिनिस्ट्रेशन बनाए रखने में, करप्शन खत्म करने में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ये असिस्टेंस प्रोवाइड करती है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को, जिसके पहले हम बात कर चुके हैं, जस्ट इसके पहले वाला लेक्चर ही नहीं देखा तो जाकर के देखना। एंड लोकपाल को भी असिस्टेंस देते ही हैं, ठीक है। सो, फिर भी डिफरेंस है किसमें, आपके एनआईए में एंड आपके CBI में, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और इस CBI में। तो एनआईए तो भैया मुंबई टेरर अटैक्स हुए थे 2008 में, उसके बाद ये बनाई गई थी for the investigation of the terrorist acts वगैरह, फंडिंग ऑफ टेररिस्ट, है ना, और टेरर रिलेटेड क्राइम्स से रिलेटेड, ठीक है। CBI इन्वेस्टिगेट करती है crime of corruption, economic offences, serious organised crimes and other terrorism, other than the terrorism, ठीक है। देखिए सेंट्रल की एजेंसी है और का, इसका किस कानून के अंदर ये काम आती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अपनी पावर ज्यूरिसडिक्शन ये किसी भी एरिया में जाकर के करते हैं, है ना, रेलवे में भी नहीं कर सकते without being the consent of the government of the state, समझ गए। इन अदर वर्ड्स कि भाई ज्यूरिसडिक्शन लेना पड़ता है CBI, आई मीन सॉरी, जो CBI का ज्यूरिसडिक्शन है वो स्टेट्स तक जब ही जा सकता है जब स्टेट का कंसेंट हो। तो बहुत बार आपको पता होगा कि भाई स्टेट जो है जैसे वेस्ट बंगाल है ना, तमिलनाडु, ये नहीं देते हैं असेंट किसी भी, अ, CBI को, है ना, किसी भी केस के सिलसिले में। तो पहले, अ, परमिशन लीजिए, कंसेंट लीजिए, फिर आप इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। अब मोटो अगर पूछ ले आपसे इसका, तो मोटो क्या है इसका? Motto industry, impartiality and integrity.
Mission क्या है? मिशन वही है यार, constitution of India, law of the land, है ना, लीडरशिप, ऑफेंसेस, इन सबको हटाने की बात है। उसके अलावा विजन की बात करें तो वही वही मोटो एंड विजन के अंदर ही काम करते हैं, कॉम्बैक्टिंग टेररिज्म, सॉरी करप्शन, है ना, effective system, procedure, successful investigation, cyber and high technology crimes को टैकल करना, हेल्दी वर्क इन्वायरमेंट बनाना, है ना, पुलिस ऑर्गेनाइजेशंस का सपोर्ट करना, स्टेट पुलिस को। उसके अलावा lead role in the war against the national and international organise crimes, ये सब चीज़ें, ह्यूमन राइट्स अपहोल्ड करना, साइंटिफिक टेम्पर डेवलपमेंट, ये सब कंपोजिशन देख लो, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं आपके। तो CBI को हेड करते हैं सर सर मैम एक डायरेक्टर, यस डायरेक्टर। तो डायरेक्टर कौन होता है? हाँ, हालाँकि इनको असिस्ट कौन करता है? स्पेशल डायरेक्टर और एडिशनल डायरेक्टर्स। तो काफ़ी साल पहले काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे यार, है ना, कोई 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 आपका जो एडिशनल डायरेक्टर्स था in the case of the corruption. But additionally it has a number of joint directors also and deputy inspector generals, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। उसके अलावा सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस होते हैं, ऑल अदर रैंक्स होता है, पुलिस पर्सनल, पूरा एक संस्था ही है, है ना, तो उसके अंदर पूरी रैंक्स वगैरह सब आपके होती है। तो जो डायरेक्टर होता है ना वो आईजी रैंक का होता है। कौन? आईजी रैंक का, inspector general of police, IG rank का अधिकारी रहता है। एंड आईजी समझ लीजिए पुलिस की नौकरी में सबसे ऊँचे दर्जे का आपका, आ, सबसे ऊँचा दर्जा होता है, ठीक है, आईजी का। अच्छा ठीक है, ये सब ठीक है, लेकिन देखिए लोकपाल एक्ट आया था, लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 में, है ना, तो उसने Delhi special police establishment act 1946 में, जिसके बारे में भी हमने चर्चा की ऊपर, इसमें कुछ चेंजेस किए। अब वो चेंजेस क्या है, तो इसके कंपोजिशन को लेकर के चेंजेस किए गए हैं। तो पहला तो है कि भाई तीन, जो इसका डायरेक्टर होगा वो 3 मेंबर कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद होगा, उसका अपॉइंट किया जाएगा। तो प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन, एंड जो आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है और जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट है। अब इससे रिलेटेड क्या न्यूज़ आई थी आपके, बताऊँगा मैं आपको, है ना। हाँ, बेसिकली मैं चाहता हूँ आपसे एक बार इसका क्या करेंगे, आप गूगल करेंगे, क्या करेंगे, एक बार गूगल करेंगे। हमने मंथली करंट अफेयर से बताया था, शायद यहाँ से चीफ जस्टिस को हटा दिया गया है एंड किसी और कैबिनेट मिनिस्टर को लेकर के आया गया, क्या ऐसा है क्या? तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, बहुत ज़रूरी चीज़ है ये, यहीं पर क्लियर कर ले, कर लेना चाहिए, राइट, ताकि एग्जामिनेशन में दिक्कत आए ना। उसके अलावा एक डायरेक्टरेट ऑफ प्रोसिक्यूशन होगा जिसको डायरेक्टर ही हेल्ड करेगा for the prosecution of the cases जो कि लोकपाल एक्ट के अंदर आते हैं, ठीक है। तो जितना भी सुपरविजन है वो सब इन्हीं के डायरेक्टर में, इन्हीं के बेसिकली अंडर कंट्रोल में आते हैं। एंड इनको कौन फिर अपॉइंट करता है, basically appointed by the central government on the recommendation of the CVC, very very important.
इसके अलावा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपॉइंट कर सकते हैं एसपी रैंक के अधिकारी को and above in the CBI on the recommendation of a committee, जिसके अंदर सीवीसी के चेयरपर्सन होंगे, सॉरी जो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर होगा वो चेयरपर्सन होगा, एंड उसके अलावा vigilance commissioner, secretary of home and secretary of personnel, department of personnel, ठीक है, ये सब चीज़ें। लेटर अगर हम बात करें तो दिल्ली इस्टेब्लिशमेंट एक्ट 2006 में कुछ चेंजेस हुए, amendment changes in the composition of the committee, ठीक है, कि डायरेक्टर ऑफ CBI को कौन बेसिकली अपॉइंट करेगा। अरे ये तो कुछ नहीं है, बेसिकली कहते हैं कि भाई अगर लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं है तो क्या है, तो सिंगल लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी का जो मेंबर होगा वो उसका मेंबर होगा कमेटी का। अच्छा बात करते हैं, ये यहाँ पर दिक्कत हुई थी, सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके ऊपर आदेश निकाला था। तो कब निकाला था, क्यों निकाला था, क्या निकाला था, वो तो उसके लिए तो आपको हमारी विजन IAS की हाई यील्डिंग जो लेक्चर्स है ना, हाई यील्डिंग लेक्चर्स वो देखने पड़ेंगे जाकर के। मंथली करंट अफेयर्स के हमने कवर करवाए, उसके अंदर सब कुछ मैंने एक्सप्लेन किया था। तो इसके अंदर ना Delhi special police establishment act 2021 में भी अमेंडमेंट हुआ। बेसिकली जो डायरेक्टर ऑफ CBI था उसके टेन्योर को लेकर के था, उसको एक्सटेंड करने के ऊपर। तो सीवीसी एक्ट के अंदर क्या कहा गया कि भाई 2 साल का टेन्योर तो होना चाहिए फिक्स, लेकिन इसमें क्या करा अमेंडमेंट ने कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ताकत है कि 2 साल से बढ़ा करके एक्सटेंड कर सकती है टू द 5 ईयर्स, ठीक है। तो 1 ईयर एट अ टाइम करेगी, and there is no such extension is possible after the completion of a period of 5 years, है ना। लेकिन फिर भी कर दिया गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर अपनी, अ, अ, वर्डिक्ट दिया था। तो कुल मिला के बात है कि 3 एनुअल एक्सटेंशन के लिए ये आपके, अ, इनको दे सकते हैं, ठीक है ना, extension granted in the public interest on the recommendation of a committee. अब CBI के फंक्शंस क्या होते हैं बता तो चुका हूँ वैसे तो मैं आपको। इन्वेस्टिगेशन करते हैं करप्शन केस, ब्राइबरी वगैरह, and infringement of the fiscal, economic laws, breach of laws, ये सब चीज़ें। सीरियस क्राइम्स कोई करता है, रेमिफिकेशन, ग्रेटिफिकेशन, ये सब चीज़ें, इंटरनेशनल क्राइम्स हो गया, कोऑर्डिनेट करते हैं पुलिस फोर्सेस के साथ, ये सब चीज़ें, ये देख लेना यार, तो बेसिक चीज़ें ना, पता है आपको। अब ये सुनिए, बहुत ज़रूरी चीज़ है, provision of the prior permission. तो क्या होता था, CBI को परमिशन लेनी पड़ती थी सेंट्रल गवर्नमेंट से कि अगर कोई इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करनी है, इंक्वायरी स्टार्ट करनी है by the officers of the rank of joint secretary और उससे ऊपर के, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट से और उसके अथॉरिटीज से। तो 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने इसको उड़ा दिया, कह दिया कि भाई इनवैलिड है ये। क्यों? क्योंकि CBI अगर, अ, परमिशन लेने लग गई गवर्नमेंट से तो जो सीनियर ब्यूरोक्रेट्स है करप्शन केसेस में वो तो बच जाएंगे ना, है ना, अगेंस्ट द, अ, ये against the, uh, prevention of corruption act है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये तो आर्टिकल ऑफ आर्टिकल 14 का वायलेशन है, कि आप इस तरीके से कैसे कर सकते हैं ना, तो इसलिए इसको उड़ा दिया फिर। अच्छा बात करें ये डिबेट जो है, अ, CBI वर्सेस स्टेट पुलिस की, तो इस पर बेसिकली क्या मेंशन है कि भाई जो, अ, CBI का रोल है वो सप्लीमेंट्री होता है स्टेट पुलिस सर्विसेज के, है ना, कोई कॉम्प्लीमेंट्री नहीं, यानी कि वो हटा नहीं सकते उनको, सप्लीमेंट्री है बेसिकली। तो उसके अलावा इसके पास ना कॉन्करेंट पावर्स भी होती हैं कि इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, प्रोसिक्यूशन कर सकते हैं।
ये सब चीज़ें। However to avoid the duplication and overlapping of the case between two agency, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट किए गए हैं। और वो क्या है
कि भाई जो आपका ये एस्टैब्लिशमेंट एक्ट है shall take up the case which are essentially and substantially concern with the central government affairs, उसके employees, and also even if they also involve certain state government के एम्प्लॉयज़, ठीक है। तो मतलब ये कहना है कि भाई स्टेट पुलिस कौन से केसेस लेंगे, CBI कौन से केसेस लेंगे, तो उसके, उसके लिए ये बताया अरेंजमेंट किए गए हैं। Second, state police force shall take up such cases which are substantially concern with the state government, ठीक है। एंड जो आपका डीएसपी है, uh, shall also take up cases against the employees of the public undertaking and statutory bodies established and financed by the central government. तो कुल मिला के सेंट्रल के जो जितने मुद्दे हैं वो स्टेट नहीं देखेगा, CBI देखेगा ऑब्वियसली।
एंड इसी के साथ समाप्ति करते हैं, है ना, CBI का नेक्स्ट लेसन में देखेंगे लोकपाल एंड लोकायुक्त। जब तक के लिए stay tuned and have a nice day.